अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to NetCam Solutions. आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि आईपी intercom क्या चीज़ होती है, इसके साथ हमारे पास क्या क्या चीज़ें आती हैं और इसका मेजर बेनिफिट क्या है। कंप्लीट डिटेल्स जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसके लास्ट में हम आप लोगों के साथ इसकी वायरिंग डायग्राम भी शेयर करेंगे। आईपी intercom बेसिकली हमारे पास दो पार्ट्स में आता है, जिसमें हमारे पास एक आउटडोर यूनिट होता है और एक इंडोर यूनिट होता है। इसको कॉन्फ़िगर करने के लिए हमें एक नेटवर्क स्विच की भी ज़रूरत होती है, जो कि हमें एडिशनली मार्केट से बाय करना पड़ता है। ये जिस तरह आप देख सकते हैं कि हमारे आउटडोर यूनिट के साथ को बेसिकली हम बेल की जगह पे लगा देते हैं। इसमें एक बिल्ट इन कैमरा आता है विथ माइक प्लस स्पीकर। और इंडोर यूनिट जो है ये बेसिकली हमारी एक टैब स्क्रीन होती है, जिसको हम अंदर टीवी लाउंज में या जो भी हमारा लिविंग लाउंज का एरिया है जहाँ पे हम आ, अगर कोई बेल बजाए तो हम उसको देखना चाहते हैं तो हम वहाँ पे इसको लगा सकते हैं। प्रोसेस काफ़ी सिंपल है। अगर कोई बाहर से बेल प्रेस करेगा तो आपकी टैब स्क्रीन के ऊपर, जिस तरह आप ये वीडियो में देख रहे हैं कि आपकी टैब स्क्रीन के ऊपर एक वीडियो कॉल आ जाएगी, similar to WhatsApp video call, जिसमें आप बाहर पे खड़े हुए शख्स की शक्ल देख सकते हैं और आप उससे ऑडियो टू वे कम्युनिकेशन भी कर सकते हैं। Let's suppose अगर आप घर पे मौजूद नहीं हैं और किसी ने बाहर से बेल प्रेस की तो आपकी मोबाइल पे वीडियो कॉल आ जाएगी। आप दुनिया में कहीं पे भी हो, आप मोबाइल से वीडियो कॉल से उससे बात कर सकते हैं, टू वे कम्युनिकेशन कर सकते हैं। प्लस the best part, इससे आप अपना जो ब्रैकेट डोर का लॉक होता है, अगर वो इलेक्ट्रिक लॉक हो तो वो भी आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो अब प्रोसेस क्या तो होता है, बाहर से बेल किसी ने प्रेस की, बेल प्रेस करने के बाद अंदर टैप स्क्रीन पे वीडियो कॉल आ जाएगी और सिमिलरली मोबाइल पे वीडियो कॉल आ जाएगी। आप टू वे कम्युनिकेशन करेंगे। अगर आप समझते हैं कि उनको घर में अंदर अलाउ करना है आने के लिए, तो आप टैप से ही अनलॉक का बटन प्रेस करेंगे या मोबाइल स्क्रीन से, तो मेन डोर जो ब्रैकेट डोर है उसका इलेक्ट्रिक लॉक खुल जाएगा और वो शख्स घर के अंदर एंटर हो सकता है। अगर आप अपने घर में, ऑफिस में या अपने फार्म हाउस में intercom लगवाना चाहते हैं तो आप हमारे नीचे दिए हुए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। हमारी कंसल्टेशन फ्री ऑफ कॉस्ट है। अब हम आप लोगों को इसकी वायरिंग डायग्राम दिखाते हैं। ये देखिए, हमारी वायरिंग डायग्राम के अंदर आराम से हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास आउटडोर यूनिट है जो कि वायर मतलब कैट सिक्स से कनेक्ट हुआ हुआ है एक स्विच के साथ, और स्विच से कैट सिक्स कनेक्ट हुई है हमारी एल सी डी स्क्रीन जो कि इंडोर हमारा यूनिट है। अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम आप लोगों को आईपी intercom की कॉन्फ़िगरेशन भी सिखाएंगे। I hope दोस्तों आज की हमारी वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आई होगी। अपनी फीडबैक से हमें आगाह करते रहिएगा और अगर किसी और टॉपिक के ऊपर चाहते हैं कि netcam solution वीडियो बनाए तो हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। Thank you for watching, stay tuned for more updates.